नमस्कार मित्रो आज की इस वीडियो में हम लोग सीखेंगे लगू बीजांग एवं पराकण दरसल ये बोड एक्जाम में मित्रो हर साल एक दो नमबर का प्रस पूछा जाता है कच्छा बारत जिव विज्ञान का या दूसरा अध्याय है लगू बीजांग या पराकण क्या होता है मित्रो यहां प्रजराब ध्यान दिजी मित्रो पराकण का मतलब यह होता है यह ऐसे कण होते हैं जो किसी दूसरे पेड़ पाउधो के मादा के जायांग में जाकर यह पेड़ पाउधे निर्माण करते है या पुस्पका निर्माण करते है राइट तो लगू बीज धका होता है मितनեु जो पराग के कण के बीज होती जिसे बीज बनते हैं जिसे पराग के जिसे पेर पधबनते हैं इसका जैविक अबघठन नहीं होता है इसी कारण पराग कंड लंबे समय तक अवसेश की रूप में बचा रह सकता है इसका जैवी का भटन मित्रो नहीं होता आप सोचिए कि किसी पराग कंड का जैवी का भटन होजा जैवी का भटन होगा ही नहीं इसी का पराग करण जो होते हैं लंबे समय तक आउसेस के रूम में बचा रहा सकता है इनमें जनन छित्र होते हैं जिनके द्वारा पराग नली निकलती है बाह चोल के नीचे पतली वा कोमल अंता चोल होती है जो बाहरी आप देखिए जो बाहरी होता है यह जो होता है जो अंता चोल होता है पराग के कणों का यह देखिए जो अंता चोल होता है वो काफी मुलायम होता है चिकना भी होता है यह मित्रों आप देख पा रहे हैं पराग के कण है जिससे पराग के पुस्प परागों जिससे पेड पौधे बनते हैं यह जनन छिद्र ह मतलब होता है कि इसी में मादा के जो अंडाणू होते हैं प्रुवेस करके अपना निर्माण करते हैं यह जनन केंद्रक होते हैं यह जो आप देख पारे जनन केंद्रक है जैसे मनुस्युन सुक्राणू बगारा होता हुआ ही है यह जनन कोश्का है पराग की सनजना है काई के जो आप देख पा रहे हैं पतली यंता चुल है बाहरी चुल आप देखिए काफी कठोर है काफी खुर्दूरा है तो इस प्रकार से मित्रों यह है जो आपका लग्रू भी जान या पराग कर और यह मित्रों हर साल आपकी बोड एक्जाम में पूछा जाता है और मित्रों पूरी आप इबाउट सेक्शन में जाकर थांक्स परोचिंग धन्यवाद